हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सो, आज के वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं indian ocean Commission के बारे में, जो कि रिसेंटली न्यूज़ में था। तो ये न्यूज़ में था क्यों, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए why in news, because India became the observer of Indian Ocean Commission, क्योंकि इंडिया जो है वो ऑब्जर्वर बना है indian ocean Commission का, राइट। सो कब बना है? सिक्स मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी, छः मार्च 2020 को इंडिया जो है वो ऑब्जर्वर बना है Indian ocean Commission का। अब आईओसी है क्या? ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है जो कि उन्नीस सौ चौरासी में बनी थी, राइट। जिसे हम पढ़ते हैं नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इस तरह से कोई नेशनल लेवल पे, उसी तरह से Indian Ocean Commission जो इंडियन ओशन है वहाँ पे कुछ जो देश हैं, कुछ कंट्रीज़ हैं, कुछ नेशंस हैं, उन्होंने मिलकर एक कमीशन बनाया है। अब उसका एम क्या है, मेंबर्स क्या है, क्या सिस्टम है, वो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एम लिखा है। तो अब Indian Ocean Commission तो बन गया 1984 में, इंडिया भी इसका ऑब्जर्वर जो है वो बन गया। तो अब इस कमीशन का एम क्या है? इसका एम है to protect the interest of the western Indian Ocean islands. सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि इंडियन ओशन आता कहाँ है। तो इंडिया के बॉटम में, यानी जो हमारा साउदर्न पार्ट है, जो मेन लैंड का पार्ट है, कन्याकुमारी एंड ऑल, उसके नीचे वाला पार्ट जो है वो सारा इंडियन ओशन है, यानी इंडिया की बाउंड्री से जो टच करता है that is Indian ocean. फिर उसको फर्दर जो है बेज में and Bay of Bengal and Arabian Ocean में जो है डिवाइड किया है, बट वो मेनली इंडियन ओशन आता है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं, अगर आपको इस बारे में नॉलेज नहीं है तो ये एक बहुत ही रफ मैप है इंडिया का, ठीक है। प्लस ये पूरा एशिया का मैप है, तो इसमें अपर पार्ट जो है वो ड्रॉ नहीं किया है। ये इंडिया है जैसे, तो ये प्लस ये और ये नीचे वाला पार्ट, ये सारा जो है वो इंडियन ओशन है, ठीक है। तो एम क्या रहा इसका? To protect the interest of the western Indian Ocean islands. जो वेस्ट, जो इंडियन ओशन के जो थोड़ा सा जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पे जो आइलैंड्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है। अब कैसे करना है, क्या है, वो आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट आता है मेंबर्स, कि अब इसमें कौन-कौन से मेंबर्स आते हैं। तो आप इसको याद कर सकते हैं स्कैम स्केयर से, ठीक है। स्कैम में ए काट के आर यूज़ कर लेना है। स्कैम में एस से आता है सेशल्स, सी से आता है कोमोरोस, आर से आता है रीयूनियन, एम से आते हैं दो, यानी एम स्क्वेयर है ये, मेडागास्कर एंड मॉरिशस, राइट। तो दो ये कंट्रीज़ यानी दो आइलैंड नेशंस आते हैं एम से। तो आप एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, मेंबर्स के लिए स्कैम स्क्वेयर है, एक ही जगह आर कर देना है, Seychelles, Comoros, Reunion, Madagascar and Mauritius. अब, अब पहले इसको थोड़ा सा डायग्रामेटिकली समझ लेते हैं।
ओके, सो अब आपको थोड़ा सा आइडिया लगाना है, अगर आपको वर्ल्ड मैप का पता है। यहाँ ये पार्ट जो है हमारा एशिया है, ये यूरोप है, ये अफ्रीका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया ड्रॉ किया है, यहाँ पे मिडल ईस्ट है, यहाँ पे अफ्रीका है। ये सारा हमने अभी डिस्कस किया कि ये सारा जो है थोड़ा सा इंडियन ओशन आता है। तो इंडियन ओशन में पांच आइलैंड नेशंस हैं। कौन कौन से? सेशल्स, यहाँ पे कुछ नंबर ऑफ़ आइलैंड्स हैं जिसे कहते हैं यूनियन ऑफ कॉमोरोस। यहाँ पे एक बहुत बड़ा सा आइलैंड है that is Madagascar. फिर है ला रियूनियन एंड मॉरिशस। ये पांच आइलैंड नेशन हैं, इन्होंने मिलके जो है indian ocean Commission बनाया है, राइट। अब इसमें फाइव ऑब्जर्वर्स भी आते हैं। फाइव ऑब्जर्वर्स कौन कौन से हैं? India, China, European Union, Malta and O I F. अब ओ I F क्या है, इसकी फुल फॉर्म एक बार देख लीजिए। यह है international organisation of la francophonie. आपको बस ओ I F याद रखना है, India, China, E U, European Union, Malta and O I F, ठीक है। तो इंडिया जो है अभी रिसेंटली इसका ऑब्जर्वर बना है। नेक्स्ट चलते हैं, 2015 में इंडिया ने अनवील किया था एक strategic plan, that is Sagar. Sagar एक स्ट्रेटेजिक प्लान है, ये अनवील किया था। तो अब सागर है क्या, पहले तो इसके फुल फॉर्म पढ़ते हैं। यह है security and growth for all in region. Security and growth provide करवाने, करवानी है उन सभी को जो उस पर्टिकुलर रीजन में आते हैं। अब इससे क्या होगा, just give me a minute. हम्म, तो अब ये सागर क्या है? Through this India seeks to deepen economic and security cooperation with its maritime neighbours. यानी कि जो indian ocean Commission के जो पांच नेशंस हैं वहाँ पे इकोनॉमिक, वहाँ पे इकोनॉमिक, अ, डेवलपमेंट करवानी है, सिक्योरिटी कॉरपोरेशन प्रोवाइड करवानी है मैरीटाइम नेबर्स को, ठीक है। एक तरह से उनके डेवलपमेंट करवानी है, उन एक तरह से इन शॉर्ट आप कह सकते हैं कि जो इंटरेस्ट हैं इन पांच नेशंस के उनको प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। प्लस इसमें एक चीज़ और आती है, वो हम फर्दर डिस्कस करेंगे कि ये जो पांच नेशंस हैं आइलैंड नेशंस, अब क्योंकि ये आइलैंड्स हैं तो यहाँ पे, अ, जो साइक्लोन्स वगैरह हैं उनके आने की चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, बाढ़ आप कह सकते हैं, इस तरह से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं और आते भी हैं। तो उस टाइम पे उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना फाइनेंशियल लेवल पे या किसी जो भी पॉसिबल लेवल है उस पर, तो उसके लिए एक कमीशन बनाया गया है। इंडिया इसका ऑब्जर्वर पार्ट बना है, राइट। तो ये फर्दर हम डिस्कस करेंगे कि एक बार ऐसा हो भी चुका है कि, उम, एक इनमें से एक नेशन में, अ, फ्लड आया था और इंडिया ने उसकी हेल्प भी की है, तो वो कैसे क्या है वो हम आगे पढ़ेंगे। फ़िलहाल अब हम जो है फर्दर इसमें स्टडी करेंगे अबाउट कि हमने अभी तक जो indian ocean Commission पढ़ा इसका क्या हमें ऑब्जर्वर बन के क्या फ़ायदा रहा है, या थोड़ा भी जो भी कंसेप्ट रहता है, कंटेक्स्ट रहता है, फर्स्ट पॉइंट है India will get an official foothold boosting engagement with islands. इससे क्या होगा कि इंडिया के जो लिंक होंगे इन आइलैंड्स के साथ वो ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, ठीक है। India will get an official foothold boosting engagement with islands, क्योंकि ये जो आइलैंड्स हैं बहुत थोड़े नेग्लेक्टेड से आइलैंड्स हैं, बट अब indian ocean Commission में जब इंडिया जो है वो ऑब्जर्वर स्टेट बना है तो उनका यानी कि इंडिया का जो रिलेशन होगा, एंगेजमेंट होगी इन आइलैंड्स के साथ, वो बढ़ जाएगी। सेकेंड पॉइंट है these island nations are important for India strategic outreach as part of its Indo Pacific policy. So ये आइलैंड नेशंस जो हैं वो इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये पार्ट बनते हैं, इन, बनाते हैं इंडियो, इंडो पैसिफिक पॉलिसी का, राइट। थर्ड आता है मेडागास्कर। ये है वो जहाँ पे मैं फ्लड की बात कर रही थी। जो मेडागास्कर है, जो कि हमने पढ़ा अफ्रीका का एक पार्ट रहता है और indian ocean Commission का भी एक पार्ट है, एक नेशन है। तो मेडागास्कर में फ्लड आया था तो आ, आ, इंडिया ने हेल्प की है, अपना I N S Airavat भेजा था विद रिलीफ सप्लाईज, जो भी पॉसिबल था उसके साथ। और यहाँ पे जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं वो कंसेंसस बेस्ड होते हैं, यानी जनगणना के बेसिस पे लिए जाते हैं, राइट। सो ये हमने पढ़ा अबाउट। अब इसमें कुछ अचीवमेंट्स आती हैं कि क्या अचीवमेंट्स रही हैं इनकी। सो, 2012 में जो है Indian Ocean Commission one of the four regional organisation, अच्छा जो 2012 में जो Indian Ocean Commission था, it was one of the four regional organisation to launch MACE programme. तो Indian Ocean Commission उन चार रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस में से एक था जिन्होंने मेस प्रोग्राम स्टार्ट किया। मेस प्रोग्राम क्या है? मैरीटाइम सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाना। तो एक तरह से जो हम Indian Ocean Commission पढ़ रहे हैं इसमें सब कुछ जो है वो मैरीटाइम सिक्योरिटी पे ही डिपेंड करता है। इन नेशंस को मैरीटाइम सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी है, राइट। सो मेस प्रोग्राम क्या है? European Union funded programme. European Union इस प्रोग्राम ने इस, इस प्रोग्राम को फंड किया, मतलब उसके द्वारा इस प्रोग्राम को फंड किया जाता है to promote maritime security in eastern and southern Africa and Indian Ocean, right. Under MACE, अब मेस क्या है? जो कि मैरीटाइम सिक्योरिटी है, ये एक ऐसा मैकेनिज्म है for surveillance and control of the western Indian Ocean with two regional centres. यहाँ पे कंट्रोल करना है, सर्विलियंस करनी है, यानी ध्यान रखना है, मॉनिटर करना है वेस्टर्न इंडियन ओशन का विद टू रीजनल सेंटर्स। इसमें दो रीजनल सेंटर्स बनाए गए हैं, कौन-कौन से हैं? R M I F C, that is regional maritime information fusion centre, जो कि लोकेटेड है मेडागास्कर में, राइट, जो मॉनिटर करता है मैरीटाइम एक्टिविटीज़ को। सेकंड है R C O C, that is regional coordination operation centre Seychelles, जो कि सिचुएटेड है सेशल्स में। सो ये हमने पढ़ा Indian Ocean Commission के बारे में, राइट। ये हमने इसका थोड़ा सा बेसिक पढ़ा कि एम क्या है, मेंबर्स ये हमने पढ़े, फाइव ऑब्जर्वर स्टेट्स के बारे में पढ़ा, सागर, सागर भी एक स्कीम है उसके बारे में पढ़ा, न्यूज़ में क्यों था Indian Ocean Commission वो पढ़ा, राइट। नेक्स्ट कम सिग्निफिकेंस। अब इंडिया ऑब्जर्वर पार्ट ऑब्जर्वर बना है Indian Ocean Commission का, तो उसका सिग्निफिकेंस क्या है, हमें क्या महत्व रहेगा उसका? सिग्निफिकेंस ये है, engagement with the Western Indian Ocean. अब वेस्टर्न इंडियन ओशन के साथ अंगेज हो जाएगा India. Collective engagement with islands in Western Indian Ocean that are becoming strategically important. अब हम वेस्टर्न इंडियन ओशन में उन आइलैंड्स के साथ जो है लिंक में आएँगे जो कि स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट हो रहे हैं। कैसे हो रहे हैं वो भी हम अभी आगे पढ़ेंगे। जैसे कि हमें पता है चाइना का इन्फ्लुएंस, यानी चाइना का जो इन्फ्लुएंस है वो प्रेजेंट है इस पार्ट में। India will be able to increase its naval presence in Indo Pacific. तो यहाँ पे जैसे चाइना ने पहले ही फुट होल्ड जो है वो जमा के रखा है इन एरियाज़ में, तो इंडिया भी जो है वो एबल होगा अपनी नेवल प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करने में इन एरियाज़ में, राइट। सो फर्स्ट पॉइंट था engagement with the Western Indian Ocean. Second है opportunity in the Mozambique channel. अब सबसे पहले मोजाम्बिक क्या है? मोजाम्बिक जो है एक नेशन है अफ्रीका में, ईस्टर्न कोस्ट में आता है। कहाँ आता है वो देखते हैं। अब देखिए ये वाला जो पार्ट है ये अफ्रीका जो है मेन कॉन्टिनेंट है, पूरा कॉन्टिनेंट है। वहाँ पे एक कंट्री है मोजाम्बिक और ये है मेडागास्कर। तो इसके बीच जो भी वाटर है, जो भी एरिया है, उसे कहा जाता है मोजाम्बिक चैनल, राइट। तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे क्या अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पे क्रिएट हो रही हैं। यहाँ पे है opportunity in the Mozambique channel, कि मोजाम्बिक चैनल में कुछ अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो क्रिएट हो रही हैं। कैसे? Indian Ocean Commission islands are situated around Mozambique channel. हमने देखा कि इस, ये जो मोजाम्बिक चैनल है इसके आसपास ही सारे के सारे जो है indian ocean Commission के जो भी नेशंस हैं वो सिचुएटेड हैं। One of the key choke point in Indian, in Indian Ocean. अब ये वाले पॉइंट्स थोड़े से इंपॉर्टेंट हैं। इट लॉस्ट इट्स सिग्निफिकेंस, बात किसकी हो रही है? मोजाम्बिक चैनल की। मोजाम्बिक चैनल जो है it lost its significance due to the opening of Suez Canal. Suez Canal के खुलने से जो मोजाम्बिक चैनल है इसका इन्फ्लुएंस कम हो गया था। But recent hostilities near Strait of Hormuz, but वहाँ पे कुछ दुश्मनी, कुछ इश्यूज जो है वो क्रिएट हो गए हैं, which brought the channel back into focus, जिसकी वजह से ये चैनल फिर से जो है फोकस में आया है, मेन पॉइंट बना है as the original route for commercial vessels, क्योंकि यहाँ पे जो टैंकर्स हैं ऑयल वगैरह के वो सब यहाँ पे लैंड करते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है potential of natural gas reserves in Mozambique channel further increases the significance of region. जो पोटेंशियल है नेचुरल गैस रिजर्व्स का ये फर्दर इंक्रीज करता है मोजाम्बिक चैनल का सिग्निफिकेंस। थर्ड आता है कॉपरेशन विद फ्रांस, क्योंकि यहाँ पे जो ला यूनियन है वो फ्रांस की टेरिटरी है तो उसके साथ भी कॉपरेशन इंक्रीज होगा। फोर्थ है एक्सटेंशन ऑफ सागर पॉलिसी, जो सागर पॉलिसी है वो भी जो है हमारी एक्सटेंड होगी, right. So this was all about the video. इस वीडियो में हमने मेनली पढ़ा है indian ocean Commission के बारे में, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं indian ocean Commission, इसके, इससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स थे वो सारे जो भी, अ, की फैक्ट्स थे, अंडरस्टैंडिंग वाली जो चीज़ें थी मैप के थ्रू, वो सब मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो का लिंक शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उन सभी के साथ। एंड वीडियो को लाइक करें एंड दैट्स इट। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Okay guys, see you, bye bye.